भाई नमस्ते, सत श्री अकाल, सलाम, केम छो, कैसे हैं आप लोग? और आज मैं गाड़ी लेके आ गया हूँ, ऐसी मजेदार फॉल्ट यार, देख के कहोगे हाँ यार मजे की फॉल्ट आई है। और गाड़ी है Volkswagen की जेटा गाड़ी है और DSG gearbox है। चूंकि gearbox को लेके ये वीडियो में बनाया जा रहा है, चाहे कोई भी गियर लगाओ, PRNDS कुछ भी, भी लगाओ, वो तो लाइट ब्लिंक कर रही है, चाबी की लाइट एक्स्ट्रा ब्लिंक कर रही है। दो नंबर गियर में स्टक है, रुकी हुई है, फंसी हुई है, तो गाड़ी कैरान से खींच के आई है। गाड़ी को डायग्नोस करेंगे हम, वो तरीका दिखाएंगे कि हम इस ऐसी गाड़ियों को कैसे डायग्नोस करते हैं, क्या-क्या टूल यूज करते हैं, काम कैसे करते हैं और उसको फाइंड आउट कैसे करते हैं, प्रॉब्लम रिसोल्व कैसे करते हैं, इन सारी चीजों को इस वीडियो में जानेंगे। तो सबसे पहले चूंकि, अ, DSG gearbox है तो हमारा तो फर्ज यही बनता है कि सबसे पहले कार की स्कैनिंग करवाई जाए। तो हम सबसे पहले कार की स्कैन करेंगे, जो फॉल्ट कोड आएंगे उस फॉल्ट कोड पे हम काम करेंगे, जो जिस पार्ट्स, पार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम दिखेगी उस पार्ट को हम चेंज करेंगे या फिर उसको देखेंगे क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो आइए देखते हैं और स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज चेक करेंगे। चूंकि तिवारी जी हैं और ये Tiwari car technology channel है, इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दीजिएगा बिल्कुल ही, क्योंकि इस पर शुरू हो चुका है इंपोर्टेड गाड़ियों का एक से बढ़ के एक टॉप की वीडियो। तो अभी फिलहाल Mechatronic से रिलेटेड ये वीडियो हो सकती है, अभी देखेंगे गाड़ी में खोल के चेक करेंगे क्या क्या इशू आ सकते हैं उसके अंदर। तो पूरा ये फॉलो करेंगे उस वीडियो से रिलेटेड, और जो भी होता है आप कमेंट करके बता सकते हैं। लेकिन इतना याद रखिए कि आगे आने वाले टाइम में एक से बढ़ के इंपोर्टेड गाड़ियों की वीडियो जाने वाले हैं। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए और शुरू कीजिए तिवारी जी फॉल्ट को। फॉल्ट को देखते हैं कैसे प्रोसेस, क्या क्या प्रोसेस है, फॉलो करते हैं।
सबसे पहले यहाँ पर प्रॉब्लम देख लेते हैं, प्रॉब्लम क्या आ रही है। तो अभी देखो आप यहाँ पर चाबी का सिंबल ब्लिंक कर रहा है और एन, तो यहाँ N पोजीशन पर है, लीवर neutral पे है, तो अभी ये यहाँ पर एन ब्लिंक कर रहा है। अब जैसे ही हम इसको किसी भी डी पे डालते हैं या आर पे डालते हैं तो, तो मतलब वो ब्लिंक करेगा। यहाँ पर गाड़ी मूव नहीं होती है, किसी भी कंडीशन में, किसी भी कीमत पर मूव नहीं होती है। ये दो नंबर गियर में स्टक हो गया है। तो हम इसको अब डायग्नोस करने जा रहे हैं और इसमें चेक इंजन की लाइट भी आ रही है जो कि इस फॉल्ट से रिलेटेड है। तो फाइनल हमने इसको डायग्नोस किया और डायग्नोस के बाद जो भी फॉल्ट आया वो आपके स्क्रीन पे Mechatronic फॉल्टी, और इसमें जो है transmission control module का फॉल्ट है ये। और एक और G eighty two transmission input sensor, ये भी चेंज होना है। इसलिए हमने इसको खोलना स्टार्ट कर दिया है। इसका ऑयल निकाला है हमने। पहले तो इसका ऑयल ड्रेन करते हैं, जितना भी वो गियर ऑयल होगा। ये ऑयल पंप होता है इसमें जो कि उस ऑयल को चलाता है। और यहाँ से हम इसको Mechatronic है, ये पूरा कंट्रोल यूनिट होता है, इसको निकालेंगे अभी।
यहाँ से कुछ स्क्रू दिए गए हैं जो कि इसको खोलकर हमें निकालना है यहाँ पर, और यहाँ पर कनेक्टर होता है इसका। तो अब हम इसको फाइनली अब निकालने वाले हैं। बस दो चार स्क्रू और जो रह गए हैं बस इनको खोलकर बाहर निकालना है। तो मैं अभी आपको निकाल के दिखाता हूँ। तो ये है जो कि अभी मैंने निकाला है इसको, फुल्ली डेड हो गया है। अब या तो टाइम से इन्होंने कभी DSG ऑयल चेंज नहीं करवाया होगा या फिर कोई ना कोई प्रॉब्लम आई होगी तो ही ये पार्ट ख़राब होता है, अन्यथा ये जल्दी से ख़राब नहीं होता है। बहुत कम शिकायत है इनमें। तो अब इसको हमें चेंज करना है, चेंज करके इसमें दूसरा लगाएंगे। और इसको ये पूरे को बोलते हैं जे सात सौ तैंतालीस मेगाट्रॉनिक कंट्रोल यूनिट, इसका पूरा नाम है ये। खोलने के बाद ये देख रहे हैं आप, इस तरह से दिखता है, जो कि अंदर गियर वगैरह होते हैं। ये है, ये इस सेंसर का भी फॉल्ट आ रहा था, तो ये सेंसर भी मुझे चेंज करना पड़ेगा। जी एट्टी टू इसका मैंने बताया था आपको, फॉल्ट कोड था, तो ये सेंसर भी चेंज होगा। और यहाँ पर, यहाँ देख रहे हैं आप, यहाँ पल्स रूटर लगे हुए होते हैं जो कि ड्राइव शाफ्ट में होता है, और ये जी पाँच सौ एक और जी पाँच सौ दो को सिग्नल देते हैं यहाँ से, तो इससे मेगाट्रॉनिक को सिग्नल मिलता है। तो मैं अभी इस वाले को लगाऊंगा, ये ओके है, अभी इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, अच्छी कंडीशन में है। कुछ वाल होते हैं जो ख़राब होने से ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये पूरे जो दिख रहे हैं ये सारे सेंसर ही है, सेंसर एक्चुएटर वाल, इनको N eighty nine, N N ninety, N ninety one इस तरह से वाल होते हैं इसमें। और बहुत सारे एक्चुएटर भी हैं इसमें जो कि ऑयल प्रेशर को कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ से ये तो डेड हो चुका है, अब इस वाले को लगाऊंगा मैं। तो ये इसका मेगाट्रॉनिक का कवर है। तो अभी मैं फ़िलहाल इसको इंस्टॉल करने जा रहा हूँ, जो कि अभी यहाँ पर ये मैग्नेट पैथ सेंसर होते हैं, पैथ सेंसर बोलते हैं इनको हम। और पल्स रूटर भी यहाँ पर आपको दिख जाएगा, जो कि एबीएस की तरह, जैसे एबीएस होता है ना गाड़ियों में, उसी तरह के कुछ अंदर सेंसर लगे हुए होते हैं।
हाँ तिवारी जी, हो गया।
जी भाई साहब, हाँ बस फिटिंग करने जा रहा हूँ।
तो ये तो ख़राब था ना ये?
हाँ ये वाला ख़राब है।
अच्छा ठीक है। तो हाँ भाई इसे ये अब चेंज कर देते हैं, और पहले वाला तो पूरा ही डेड था, तो अब उसको कबाड़े में डालेंगे और दूसरा लेके आए सेकेंड हैंड, उसे को चेंज करेंगे। तो ठीक है, लगाते हैं इसे।
तो अब हम इसको लगा देते हैं यहाँ पर। और यहाँ ये पल्स रूटर है और जी पाँच सौ एक जी पाँच सौ दो सेंसर है जो कि रूटर के नीचे Mechatronic के साथ लगा हुआ रहता है ये। इसको आराम से यहाँ लग जाता है, कोई इतनी परेशानी नहीं होती है, पर इसका काम प्रोसेस से ही होना चाहिए, प्रोसेस से ही होता है। और इसमें जो जो इसमें इसका जेन्युइन पार्ट होता है वही लगाना चाहिए। अगर कुछ इसमें अलग से कुछ करते हैं तो प्रॉब्लम आ सकती है, क्योंकि ये गाड़ियाँ इसमें लोकल सामान बिल्कुल चलता नहीं है। तो अब मैं इसको फुल फाइनल कर लेता हूँ, यहाँ से अंदर से कंप्लीट जितने भी स्क्रू हैं इनको टाइट कर लूँगा। और फिर यहाँ से इधर ऑयल पंप की प्लेट भी लगाऊँगा। ऑयल पंप प्लेट है ये, टरबाइन, पल्स रूटर और जो सेंसर है ये Mechatronic में होते हैं। तो अब यहाँ से हमने इसकी प्लेट वगैरह लगा दी है, कंप्लीट कर दिया है। कुछ एक फिटिंग है जो अभी बची हुई है, उसको फिट करूँगा अभी। तो सारी फिटिंग हम कंप्लीट कर लेते हैं। जिधर आसपास की ये जो इंटरकूलर की हौस होती है ये भी निकाला था, और यहाँ से हम ऑलमोस्ट कंप्लीट कर चुके हैं। अब इसमें गियर ऑयल डालना रह गया है, जो कि हमने एक वीडियो बना रखा है गियर गियर ऑयल चेंज करने की। तो आप, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से देख सकते हैं जाकर। और मैं अब इस कनेक्टर को लगाऊँगा, कंट्रोल यूनिट का कनेक्टर है ये। और मैं कोशिश करूँगा कि चैनल पर ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करूँ यहाँ पर, क्योंकि अभी आजकल मैं थोड़ा सा लापरवाही में आ गया था और वीडियो नहीं आ पा रही थी। तो आप बने रहिए चैनल पर और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो अब देने वाला हूँ मैं इस। तो अभी यहाँ से हमें पूरी फिटिंग कर देनी है और साथ में ये फेंडर लाइनिंग भी लगा देनी है, सब कंप्लीट कर देनी है। तो अभी मैं इसको कंप्लीट कर लेता हूँ। कंप्लीट करने के बाद इसमें गाड़ी को स्टार्ट करूँगा। कार को स्टार्ट के बाद फिर इसकी बेसिक सेटिंग जो होती है, पहले फॉल्ट हटाएंगे इसका, फिर अब हमने ओडिस कनेक्ट कर दिया है। कनेक्ट करने के बाद अब देखते हैं इसमें पहले तो सबसे पहले हम इसका फॉल्ट हटा देंगे, जो भी आ रहा है फॉल्ट क्लियर कर देंगे। उसके बाद फिर गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में होनी चाहिए और फिर हम इसकी करेंगे बेसिक सेटिंग। बेसिक सेटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से होती है बेसिक सेटिंग इसमें। तो पूरी कंप्लीट है वीडियो ये। तो अभी मैंने इसका फॉल्ट हटा दिया है। अब चलेंगे बेसिक सेटिंग पे। जीरो टू है गियर बॉक्स का है गेट।
ज़ीरो टू में आता है इसका सारा सेटिंग जो भी है। इसमें आएंगे गाइड फंक्शन में जाएंगे, गाइड फंक्शन से बेसिक सेटिंग में आएंगे और अब यहाँ से हम कार स्टार्ट है हमारी, हमें स्टार्ट रखना है और यहाँ से हम बेसिक सेटिंग पे आ गए हैं। तो अभी फ़िलहाल बेसिक सेटिंग चल रही है और इसमें क्या है, ब्रेक पैडल प्रेस करते हुए रहना है। जैसे ही ये बोलता रहता है कि करना क्या है, तो इसमें कार लिफ्ट पर होनी चाहिए, आगे के दोनों टायर उठे हुए हों या लिफ्ट पर हो तो ज़्यादा अच्छा है। और ब्रेक ब्रेक पैडल दबाते रहना है, ऑपरेट करते रहना ब्रेक पैडल। जो ये मतलब इसमें आएगा बता रहे, तो इसी तरह से चार नंबर पाँच नंबर तक ले लेगा। चार नंबर पाँच नंबर तक आने के बाद अपने आप कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ से अभी चल रही है इसकी बेसिक सेटिंग, क्लच काउंट हो रहा है। तो यहाँ तक तो अभी तक तो सारा कुछ सक्सेसफुली है। चलो फिर आगे देखते हैं। अभी यहाँ सब कुछ कंप्लीट हो गया है। अब कार को स्टार्ट करते हैं और चेक करते हैं। अब यहाँ पर पी पोजीशन पर है तो यहाँ भी पी दिख रहा है और अभी स्टार्ट कर दिया हमने। इसको एक बार लेफ़्ट और राइट करना है, जो ये दोनों एक स्टीयरिंग के एक एंगल सेंसर की जो लाइट आती है वो चली जाएगी फिर। तो यहाँ से यह प्रोसेस कंप्लीट हो गया। और यहाँ कोई लाइट नहीं है मीटर में, सब कुछ ओके है हमारा। अब हमने आर की पोजीशन पर रिवर्स डाला हुआ है तो अभी आर दिख रहा है और रिवर्स में चला भी रहा हूँ इसको मैं।
हो गई तिवारी जी?
हाँ हो गई भाई, हो गई।
तो अभी आप लोग लिफ्ट पे ही चला रहे हैं और लिफ्ट पे जब भी गाड़ी चलती है, चलाया जाता है, ट्राई लिया जाता है, तो ट्रैक्शन कंट्रोल की लाइटें जल जाती हैं, क्योंकि दो पहिया ही चलते हैं, दो पहिया रुके रहते हैं। तो अभी फ़िलहाल सारे गियर पे सारे चेक कर लिए, सिक्स गियर स्पीड है, जानते ही हैं, तो बिल्कुल सेट चल रही है। हालांकि रोड टेस्ट अभी नहीं ले रहे हैं, अभी खाली पहले टेस्टिंग कर रहे हैं, यहीं चला के टेस्ट कर रहे हैं कि क्या रिजल्ट आ रहा है। PRNDS सारे पे चेक कर रहे हैं। तो अभी मज़ा आ गया, बिल्कुल सेट हो गई गाड़ी। और वीडियो तो खैर ये फाइनल आपने देख ही ली। मैं एक चीज़ कहना चाह रहा हूँ कि तिवारी कार टेक्नोलॉजी जो चैनल है, अब उसका नाम चेंज करके Tiwari car cure कर दिया है। तो ये जो आप चैनल अभी जब ये वीडियो देख रहे होंगे तो उस टाइम में चैनल का नाम चेंज हो गया होगा। तो Tiwari car cure चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए। और तिवारी जी, और तो बढ़िया है ना गाड़ी?
हाँ सब बढ़िया है सब।
गियर बढ़िया लग रहा है ना?
हाँ बढ़िया, सब कुछ एकदम फाइनल हो गई है।
चलो ठीक है।